हाई मेभी आप लोगों ने बहुती मिश किया होगा लेकिन किसी कारवनस में आ नहीं पाया आपके बीच तो चलिए में साथ एगा फिर से पत्राकन की नसीन वादयों में तो एगा फिर से आज हम आए थे जागधार साइड क्योंकि रिलेटिप्स के यहां एक मांगलिक कारे ह तो उसके लिए यहां पर आना पड़ा और आज मैं आपको एक और जगह दिखाने वाला हूँ थोड़ी देर में अभी चलेंगे अब तक आप इस टाइम लैप्स का मजा लीजें बहुत ही सुन्दर है तो जिन फ्रेंड्स को मैंने भी यहां पर बुलाया था वो आ चुके ह करता था निहारक करता था और वो सड़ा कितनी खुबसूरत है और यहां के वो सारे नजारे जो सामने आपको जंगल दिख रहा है वो जंगल गुप्तकाशी के उपर ऐसे दिखता है जैसे भारत के नक्षे में कस्मीर तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि अभी हम कहां जाने वाले हैं हम जाने वाले हैं अभी आज ज्वालमुकी के टेंपल में जो की गुप्तकाशी से थोड़ा ही दूरी पेश दिते हैं और लोग यहां टहलते टहलते और गुमते इन हसीन सी वादियों में आ हैं और सामने दिख रहा है मेरा होम मेरा नगर उखी मत बहुत ही प्यारा बहुत ही प्यारा अच्छी सुन्दर कुछ दूर चलते ही अब हम पहुंच चुके थे ज्वालमुकी के जो में गेट है वहां पे यह वाली सलक जाती है उपर देवर के लिए यहां भी डेवर एक ब गने से जंगलों के बीच हमारा रास्ता सुरू होता है और यह खतम होता है तब जब हमें दिखता है जौलमुकी का मंदिर का गेट और यहीं आप यहां तक सीदे सड़क से भी जा सकते हैं पूरी गाड़ी जाती है में गेट तक तो फैनली पहुंच चुके हैं अब जौलमुकी के टेंपल में वाव क्या लोकेशन है वाई जौलमुकी का टेंपल जो है वो है देवर और सांकरी वालों की पुल देवी यहां पर सामुई कूजाएं वेगर होती हैं देवर और सांकरी वालों की जो मेरे साथ यहां पर आये थे सचिन और एवसिक उनके दारा बताया गया कि यह मंदिर पहले बहुत ही छोटा था मतलब उसके बाद ही गाउंवालों के सायोग के दारा यह इतना बड़ा बनाया गया यहां पर और बहुती भव्य मंदिर है यहां पर तो इस छुपेवे मंदिर की खोज करने के बाद बहुती अच्छा लग रहे हैं यहां से दिखने वाले गाउं हैं आपर सामने से दिख रहा है हमें पॉई पसल ल्वारा लम गॉंडी सारे गाउं दिखते हैं और यह रास्ते मैं से पुराने टाइम में जो गाउंवाले थे उनके द्वारा भी यूज किये जाते थे एक गाउं से दिफरे गाउं के जाने के लिए और यह जो सड़क बन रही है पॉल वेदर रोड़े यहां पे जो नीचे दिखते है अभी यह जो नीचे जा रही है रवारा से होते हुए और इन पकडंडियों पे अब से एक सुपला के साथ कुछ वारता करने के बाद बहुत ही मस्त मजा रहा था है यहां पे पिल्कुल यह जिन से मतलब यह खेल का मैदान डाइप है छोटा-छोटा बहुत ही प्यारा है यहां पे यहां वैसे बिसिकली वो लोग आ सकते हैं जिनको सांधी चीए और सहर से थोड़ा सा दूरी है ज्यादा दोर भी नहीं है गाड़ी यहां तक आती है आप लोग यहां पे आ सकते हैं ज्वाला मुखी टेंपल के दर्शन कर सकते हैं और एक बहुत ही प्यारा पुर्या जो प गॉंडी हो गया नाग जगे हो गया लुआरा का पूरा एरिया हो गया अभी हमने साड़क देखी तो कैसा लगा आप लगूं को हमारे साथ एक और हिडन टेंपल प्लेस को खोजने के बाद हमें तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है और जिस तरह से आप लोग सपोर्ट कर है उसी तरह से सपोर्ट करते रहे है और हम आगे भी आपको एसी इडन प्लेसेज आपको दिखाते रहेंगे तब तक के लिए सी यू राटा बाइबाई